Hello dear students, welcome back to organise knowledge channel. और आज की जो वीडियो है उसमें हम डिस्कस करेंगे worksheet number 67 for class tenth, विषय हिंदी है। और ये worksheet आपके लिए इलेवेंथ ऑफ जनवरी 2022 के लिए शेड्यूल की गई है। आज की जो worksheet स्टूडेंट उसमें हम जो हमारी कविता है कन्यादान, उसी को कंटिन्यू करते हुए आगे पढ़ेंगे। सो worksheet शुरू करने से पहले प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कर लो ताकि आपको आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन वो समय से मिल जाए। सो प्यारे बच्चों, पिछली बार हमने कवि ऋतुराज की कविता कन्यादान का अध्ययन किया था। आज हम उनकी इसी कविता से कुछ विशेष तथ्यों का अध्ययन करेंगे। तो कविता जो हमने पढ़ी थी ऋतुराज जी की कन्यादान, जिसमें उन्होंने एक लड़की की जब शादी होती है तो एक माँ की क्या फीलिंग्स होती हैं, कैसे वो उसको लेकर चिंतित रहती है, वो दिखाया गया है। कैसे इसमें बताया गया है कि लड़की को वो सीख देती है कि किस तरह से उसको आगे जाने वाले परिवार में एडजस्ट करना है, ठीक है, कि उसको लड़की बनकर रहना है लेकिन लड़की की तरह दिखना नहीं है। यानी अगर उसके ऊपर कोई दुख आए तो उसको ये नहीं है कि उसको आंखें बंद करके उस दुख को सहन करना है, उसको जो है अपनी लाइफ में अपने जो डिसीज़न है उसको बहुत सोच समझ कर लेना है। तो अब हमने पिछली बार की जो worksheet थी उसमें भी कुछ इम्पोर्टेंट जो है विशेष अंश पढ़े थे कविता से। इस worksheet में भी आपको कन्यादान से कुछ विशेष अंश दिए गए हैं, ठीक है, जिनका अपने आप में एक बहुत डीप मीनिंग निकलता है। एक अगर हम एक लड़की की जो यहाँ पे शादी की बात जो हम इस worksheet में कर रहे हैं कि किस तरह से लड़की जो है वो अपना घर परिवार छोड़कर आगे जाती है, कैसे एडजस्ट करती है, कितने उसके ऊपर जिम्मेदारियां होती हैं, तो वो सब इस worksheet में हमारे साथ कवि ऋतुराज जी ने कुछ विशेष अंशों के साथ साझा किया है। सो कविता है कन्यादान से विशेष अंश। तब देखिए, लड़की अभी सयानी नहीं थी। अब इसका मतलब क्या है, यहाँ पर कवि क्या कहना चाहते हैं कि लड़की बड़ी तो हो गई है मगर अभी उम्र के अनुसार उतनी समझदार नहीं हुई है। जैसे जब घर में बच्चे होते हैं तो लड़कियां होती हैं तो अपने माता-पिता के घर में उससे वो सारे काम इस तरह से जो है जिम्मेदारियों वाले नहीं कराए जाते जो आगे जाकर वो उसको संभालने पड़ते हैं। तो इसीलिए कवि यहाँ पर कहते हैं कि लड़की बड़ी तो हो गई है लेकिन अभी सयानी नहीं है, ठीक है, यानी उन उतनी उस तरह से समझदार नहीं हुई है कि एक पूरा भरा घर घर परिवार जो है उसको संभाले, ठीक है, कि सभी जिम्मेदारियों के लिए वो पूरी तरह से मानसिक रूप से अभी तैयार नहीं है। तो यहाँ पर कवि ऋतुराज जी जो है यही इस कविता के जो अंश हैं उनके माध्यम से बता रहे हैं। दूसरा है दुख बाँचना नहीं आता था। इसके आधार पर कवि क्या कहते हैं कि अभी लड़की को अपने दुख से ना तो ठीक से उभरना आता था और न ही उसे किसी के साथ दुख बांटना ही आता था।
कि अभी लड़की जो है शादी तो हो हो रही है, लेकिन जो उसकी समझ है उसके अनुसार अभी ऐसा नहीं है कि वो अपना किसी को दुख जो है वो किस तरह से बांटे। जैसे हम किसी के साथ बातें करके बोल के इस तरह से अपना दुख कई बार मन हल्का कर लेते हैं। तो यहाँ पर कवि कहते हैं कि अभी जो है वो इतनी सयानी नहीं है, इतनी बड़ी नहीं है, उसको नहीं पता कि अपना दुख जो है वो किस तरह से जो है उभरा जाए उससे। अगर कोई दुख होगा तो हो सकता है वो उसको बहुत ज़्यादा डीपली भी लेके जा सकती है, ठीक है। तो कवि यहाँ पर कहते हैं कि उसे अभी किसी के साथ अपना दुख जो है वो बांटना नहीं आता है और उसे अपने दुख से अच्छी तरह से उभरना नहीं आता है। थर्ड है, पाठिका थी वह धुंधले प्रकाश की। इसमें जो कवि ऋतुराज जी हैं वो क्या कहते हैं कि लड़की पाठिका थी अभी धुंधले प्रकाश की। धुंधले का मतलब यहाँ पे क्या है कि ज़िंदगी का तजुर्बा इतना नहीं था, एकदम चीज़ें क्रिस्टल क्लियर नहीं थी कि सब कुछ उसको जो है पता हो, ऐसा नहीं था। लड़की को अभी कम जीवन का अधिक तजुर्बा अर्थात अनुभव नहीं है कि जीवन में एक देखिए लाइफ में जैसे जैसे एक्सपीरियंस होता है हम बहुत चीज़ों के बारे में सीखते हैं। कहते हैं ना ज़िंदगी हमें सिखाती है, तो वो ज़िंदगी जो है जो सिखाती है वो एक्सपीरियंस वो समय के साथ आता है। जब हम लोगों से डील करते हैं, हमारे सामने समस्याएं आती हैं, हमें पता चलता है कि किस तरह से समस्याओं से उभरना है। लेकिन यहाँ पे लड़की अभी अपने माता पिता के पास है, उसके ऊपर कोई जिम्मेदारियों का बोझ नहीं है, तो उसने अभी ज़िंदगी का वो तजुर्बा नहीं लिया जो होना चाहिए, ठीक है। अर्थात इतना अनुभव उसको नहीं था, उसे अभी प्रत्यक्ष का दर्शन तो होता था लेकिन परोक्ष रूप से प्रभाव डालने वाली चीज़ों का अनुभव उसको नहीं था। तो इस तरह से यहाँ पे बताया गया है। अब यहाँ पे आपको कुछ जो है प्रश्न दिए गए हैं, तीन प्रश्न हैं और एक गतिविधि आपको दी गई है, ठीक है। सो इनको हम डिस्कस करेंगे। पहला प्रश्न है, कविता में लड़की की समझ को किस तरह बताया गया है? तो कविता में लड़की की समझ को धुंधले प्रकाश की पाठिका की तरह बताया गया है। प्रश्न दो है, आप अपने दुख को किस तरह से बांटते हो बांटते हैं? तो हम अपने दुखों या समस्याओं को परिवार और दोस्तों के साथ साझा करके, ठीक है, कम अथवा हल करने का प्रयास करते हैं। तो हम अपने जो परिवार में जिसके साथ हमारी बॉन्डिंग है, दोस्तों के साथ हम साझा करते हैं, तो हम अपना दुख जो है वो कम कर लेते हैं। प्रश्न तीन है, आप अपने जीवन में किन किन अनुभवों को दूसरों के साथ साझा करना चाहते हैं? तो मैं अपने जीवन की खुशियों, परेशानियों, चुनौतियों और सपनों को दूसरों के साथ साझा करना चाहूँगा, ठीक है। तो हम अपने जो भी हमारे एम है, हमारे ड्रीम क्या है, किस तरह से हम उनको पूरा करेंगे, हमारे जीवन में क्या इम्पोर्टेंट है जो बहुत ही इम्पोर्टेंट प्लेस रखता है, क्या परेशानियां हैं, वो सब हम जो है दूसरों के साथ साझा कर लेते हैं।
नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट गतिविधि दी गई है कि किसी वैवाहिक समारोह के अपने विशेष अनुभव को कम से कम पचास शब्दों में बयान कीजिए। तो अगर आपने कोई विवाह समारोह अटेंड किया है तो उसके अनुसार ही आपको जो है अपना अनुभव यहाँ पर देना है। तो इस तरह से आप कुछ लिख सकते हैं, ठीक है। कुछ दिन पहले मुझे एक शादी में जाने का अवसर मिला। शादी मेरे दूर के एक रिश्तेदार की थी। शादी में हमारे सभी रिश्तेदार आए हुए थे एंड सबसे बहुत दिनों बाद मिलने का मौका मिला, ठीक है। तो यहाँ पे आप जो है पूर्ण विराम लगा लेंगे। कुछ दिन पहले मुझे शादी में जाने का अवसर मिला। शादी मेरे दूर के रिश्तेदार की थी। शादी में हमारे सारे रिश्तेदार आए हुए थे। सबसे बहुत दिनों बाद मिलने का मौका मिला। यह शादी जैन मंदिर में चक्रवर्ती तरीके से हुई। ये जो है विशेष अनुभव रहा कि ये जैन की जैनी जैसे शादी करते हैं जैन मंदिर में, कुछ इस तरह से चक्रवर्ती तरीका होता है कुछ, ठीक है, उस तरह से ये शादी हुई थी। शादी के दिन वर वधु व्रत रखते हैं और सुबह भगवान की शांति धारा के बाद पूजन के उपरांत भगवान की वेदी के चारों ओर फेरे लेने के बाद यह शादी संपन्न होती है। इसमें वर वधु को सात दिन का ब्रह्मचर्य का पालन करना होता है। यह मेरे लिए एक अनोखी शादी थी और इसमें अलग ही तरह का अनुभव हुआ क्योंकि ऐसी शादी मैंने पहले नहीं देखी थी। तो इस तरह का आंसर जो है आप लिख देंगे। तो ये थी स्टूडेंट्स आपकी आज की हिंदी की worksheet एंड आई होप सभी को ये worksheet क्लियर है। इजी सी worksheet थी, ठीक है। उम्मीद करती हूँ सभी को ये समझ आ गई होगी। एंड अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को ज़रूर से लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट worksheet के साथ। Take care students, have a nice day.